देश काउम दे तरम लेई सर्बंस वारन वाले शिरी गुरु को बिंद सिंग जी जिनाने जबर जुलम दे विरुद्ध तरम देश काउम लेई अपने माता पिता अपने चार साहिप जादे अपना पूरा परिवार पुर्बान करदता शिरी गुरु गोबिंद सिंग जी दा प्रकाश 1686 वी नू पटना साहिप विखे शिरी गुरु तेग बहादर जी अते माता गुजरी जी देगरे विखे हुया शिरी गुरु गोबिंद सिंग जी दी उमर केवल कुझ सालां दी ही सी चदों शिरी गुरु तेग बहादर जी ने शिरी अनंधपुर्द साहिब वापसा के अपने पुत्तर ते प्रिवार नू पटना तों शिरी अनंधपुर्द साहिब बुला लिया जदों शिरीग्रु गुबिंद सिंग जी दा प्रकाश होया उस विले आउरंग जेब दा जबर जुलम ते अत्याचार सब हदां बनने टप गया सी देश ते बादशा आउरंग जेब ने उस विले देश पर दे अपने सारे गवर्नरानों ए खुकम जारी कर देता सी के हिंदुआं दे सारे मंदर अते स्कूल ता दिते जान इना हुकमानों सारे गवर्नरान वलों बड़े सखती नाल लागो की ता जान पया उस समें कश्मीर दा गवर्नर इफ्तिखार खांसी जिसने बादशा दे इना हुकमानों लागो करन दी आत ही चुकले कश्मीर विच्च मंदर टाहे जान लगे अते हिंदुआनों जबरदस्ती मुसल्मान बनाया जान लग पया जदों अत्याचार सब हद्दा बनने टप गया ता कश्मीरी पंडितां दा 16 मेंबरी वफद पंडित किर्पा राम दी अगवाई विच्च शिरी अनदपुर साहिब पाउच के शिरी गुरु तेग बहादर जी अगे एस जुलम दे विरुद फरयाद करन लग्या इस वफद दी मुलाकात गुरु जी नाल 25 मई 1645 वी नू हुई कश्मीरी पंडिता ने सारा हाल गुरु जी नू दस्या जिसनू सुनके गुरु जी गंबीर हो गई उस विले शिरी गुरु को बिंद सिंग जी दी उमर केवल 9 साव दी सी जदों शिरी गुरु को बिंद सिंग जी ने अपने पिता नू गंबीर मुत्रा विच बैटे देखिया तां उना इस्ता कारन चाणना चाहिया शिरी गुरु तेग बहादर जी ने किहा कि इनाला चार पंडितां ते जुलम हो रहा है जिसनू तद ही ठल पैसक दी है जेकर कोई महावली अपनी कुर्बानी देवे शिरी गुरु गोबिंद सिंग जी ने तुरंत किहा कि पिता जी तोहा डेतनों वड़ा महावली और काण हो सकदा इस तरह हिंदोस्तान विच हिंदू तरम दी रख्या लई शिरी गुरु गोबिंद सिंग जी ने बाल उमर विच ही अपने पिता जी नू दिल्ली वलतो रिया आवरंग जेब दे हुकम ते शिरी गुरु तेग बहादर जी नू 11 नवंबर 1675 इस विनू दिल्ली च चांदनी चाउंक विखे गुरु जी दा सीस कलम करके शहीत कर दिता गया शिरी गुरु तेग बहादर साहिब दी शहादत तों बाद 1675 इस विच गुरु को बिंद सिंग जी नू कुरकदी ती सिम्मेवारी सोंपी गई ओसमे गुरु जी दी उमर 9 साल दी सी इन्नी चोटी उमर चे विणी वड़ी जिम्मेवारी नू गुरु जी ने सूजवान राजनीती वान अते तरमी पुरश्वचो निबाया गुरु तेग बहादर जी दी शहीदी तो बाद शिरी गुरु गोबिंद सिंग जी ने अपने सारे सिखानों शस्तर बद होन अते वदियाक को डे रखन देई उसे तरह हुकम जारी कार देता जिस तरह शिरी गुरु अर्जन देव जी दी शहीदी तो बाद गुरु गोब साहिब जी ने कीता सी गुरु जी शिरी अनादपुर साहिब तों कुझ समेले हिमाच्र प्रदेश मिच नाहन दे राजे मेदनी प्रकाश दे सद्धे चले गए अते उत्थे पाउंटा साहिब नादा नगर वसाया इत्थे ही गुरु जी ने बहुत सारिया बाणिया दी रच नाल लड़े अते जत हासल कीती इस्तो बाद गुरु जी मुड शिरी अनादपुर साहिब विखे आगे 1699 बेसाखी वाले दिन गुरु जी ने खालसा पांथ दी सिर्जना कीती अते पांज प्यारेया कोड़ो आप अमरित छक के आपना ना गुरु को बिंद सिंग रख्या गुरु जी दे बचपन दा ना गुबिंद राए सी शिरी अनादपुर साहिब विखे रेंदियां भी पहाड़ी राजिया ने गुरु जी नाल लड़ाई चगड़ा जारी रख्या पर जित हमेशा गुरु जी दी ही हुंदी रही अखीर 1744 विनु जदों गुरु जी ने शिरी अनादपुर साहिब दा किला चड़ दिता ता मुगल फाउजा ने पिछों हमला कर दिता जिस करके गुरु जी दा सारा परिवार विछड़ गया चमकावर साहिब एक कच्ची गड़ी विच गुरु जी ने अपने चाली सिंगां समेत 10 लख मुगल फाउज दा टाकर किता इत्धे ही उनाने अपने एक एक सिंग नो सवा सवा लख दुश्मना नाड लड़ाया इत्धे गुरु जी दे दो वड़े साहिबजादे बाबा अजीत सिंग अते बाबा जुजार सिंग शहीद हो गई गुरु जी दे चोटे साहिब जादेयां बाबा जोरावर सिंग ते बाबा फते सिंग जी नू सरहांद दे सूबे वजीर खान दे हुकम ते जिन्दा नीहां विच चनवा के शहीद कर दिता गया गुरु जी ने साबो की तलवंडी विखे शिरी गुरु गरंत साहिब जी दा पुनर संबादन कीता अते अपने पिता शिरी गुरु तेग बहादर जी दी बाणी नू गुरु गरंत साहिब विच तरज कीता शिरी गुरु को विन सिंग जी दे जीवन चोसा नू एक गल प्रमुक्ता नाल पता चल दी है के गुरु जी दी किसे नाल जाती तुश्मनी नहीं सी पीर बुद्धु शावर गे मुसल्मान फकीर गुरु जी दे पक्के मुरीद संथ अते होरता होर पीर जी ने गुरु जी दी पंगानी दे युद विच मदद वी कीती सी गुरु जी दी लडाई जुलम नाल सी किसे व्यक्ती विशेश नाल नहीं गुरु जी दी बानी विच सचले लडना ते मजलूम दी रख्या करन दी सिख्या मिल दी है सतंबर 1727 वी विच गुरु जी तखन विच महरास्टर दे नादेड नामी स्थान ते चले गई जिते गुरु जी ने मादो दास वेरागी नो अमरित चका के बाबा बंदा सिंग बाहादर बनाया अते जुलम दा टाकरा करन लेई पंजाब वाल पे जिया बाद विच बाबा बंदा सिंग बहादर ने शिरी हजूर साहिब नादेड तो पंजाब आके सरहंद दी इट नाल इट खड़का के वजीर खानों मौत दे काट उतार के साहिब जादियां दी शहीदी दा बदला लिया नादेड नामी स्थान ते दो विश्वाश का ती पठाणा ने गुरुजी ते छुरे नाल बार कर दिता गुरुजी ने अपनी तलवार नाल एक पठाण नूता मौके ते ही मार दिता जद की दूज्या सिखां हतों मारे आगया गुरुजी दे जखम काफी गेरे सां ते सत अक्तूबर 1708 इसवी नू गुरुजी जोती चोच समा गई शिरी गुरु ग्रंथ साहिब जीनू कुरुकद्धी दे दिती नाव साल दी उमर च अपने पिता शिरी गुरु तेक बहादर जीनू शहीद होन दे दिल्ली पे जया गुरु साहिब ने अपने चारू साहिबजादे कौम नू समर्पित कर दिते, वड़े साहिबजादे जंगे मैदान च शहीद हो गई, ते छोटे साहिबजादयानू जिन्दा नीहां विच चनवा दिता, गुरु जी दे माता, माता गुजरी जी ने पोधे महीने ठंडे बु जी विच अपने प्राण त्याग दिते, इस तरहां शिरी गुरु गोबिंद सिंग्जी ने देश कौम दे लई, जबर जुलम दे विरुद अपना पूरा परिवार कुरबान कर दिता।